नमस्कार, Your Money में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं स्वाति। Your Money में हमारी कोशिश होती है वो हर जानकारी आप तक पहुंचाने की जो आपके फाइनेंशियल सिक्योरिटी से जुड़ी हो। आज हमारा फोकस है Mutual Funds पर और सवालों के जवाब देंगे Roongta Securities के Harshvardhan Roongta. स्वागत है आपका Your Money में हर्ष। शुरू करते हैं दर्शकों के सवाल जवाब का सिलसिला। ललित कुमार गुप्ता हमारे साथ कटनी से जुड़ रहे हैं फोन लाइन पर। गुप्ता जी नमस्कार, क्या जानना चाहते हैं आप?
हाँ, मैडम नमस्कार।
नमस्कार सर।
हाँ जी मैडम, मैं जानना चाहता हूँ कि वो राजीव गांधी जो इक्विटी स्कीम जिसमें टैक्स Saving के लिए आई हुई है, तो वो मैं एक लाख रुपए से ऊपर की Saving के लिए वो मेरा लेना ठीक रहेगा नहीं रहेगा, वो स्कीम क्या है, उसकी कंडीशंस क्या क्या है?
जी, हम्म, आपने इसके अलावा कहीं और निवेश नहीं किया हुआ टैक्स Saving के लिए?
नहीं मैडम, मेरा एक लाख रुपए की Saving तो है मेरी, तो वो एक लाख के ऊपर अगर मैं सेव करना चाहता हूँ, जैसे मैंने आपको क्वेश्चन बताया हुआ कि मैं और मेरे पिताजी दोनों लोगों ने एक लाख रुपए की Saving कर रखी है, बट उसके ऊपर अगर हम लोग सेव करना चाहते हैं।
हम्म हम्म उसके ऊपर आप चाहते हैं कुछ। आपने क्या किसी भी तरीके से Mutual Funds में या फिर शेयर बाजार में निवेश किया है पहले?
आ, नहीं मैडम, वैसे कोई Mutual Fund या शेयर बाजार में तो नहीं किया है मैंने। कुछ यूलिप प्लान या इस टाइप की कुछ चीज़ें जरूर ले रखी थी मैंने, टैक्स Saving या एच डी एफ सी ले रखा था, और अदरवाइज और कुछ नहीं किया मैंने।
अच्छा अच्छा अच्छा, ओके। खुद चाहते हैं निवेश करना, साथ ही इनके पिताजी का की उम्र है करीब साठ साल के आसपास, वो भी चाहते हैं टैक्स Saving के लिए निवेश करना। हर्ष, बताइए क्या आप सलाह देंगे Rajiv Gandhi equity saving scheme इनके लिए ठीक रहेगा?
एब्सोल्युटली गुप्ता जी, आपने सही पहचाना कि 80C की जो एक लाख की लिमिट है उसके ऊपर ये Rajiv Gandhi equity saving schemes eligible हैं। ये मैं आपको बता दूं, फाइनल पॉइंट्स यही हैं सिर्फ कि आपको एक न्यू इन्वेस्टर होना होगा। न्यू इन्वेस्टर का डेफिनेशन जो दिया गया है वो ये है कि आपके पास 23 नवंबर 2012 जिस दिन ये स्कीम नोटिफाई हुई थी उसके पहले आपके पास कोई डीमैट अकाउंट अगर है और आपने कोई भी उसमें शेयर्स खरीदे नहीं हैं तो आप न्यू इन्वेस्टर कहलाते हैं। और आपने अगर 23 नवंबर के बाद आपने अगर अकाउंट खोला है तो आप न्यू इन्वेस्टर की कैटेगरी में आते हैं। आपने डेरिवेटिव्स में कभी आपको इन्वेस्ट कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं करने चाहिए आपको, तो तो भी आप गिने जाते हैं, या आपके कोई दूसरा डीमैट अकाउंट पहले से है जिसमें आप फर्स्ट होल्डर नहीं है, तो ये तो हो गया आपकी एलिजिबिलिटी के लिए। अब इनमें जो आप ये स्कीम में निवेश कर सकते हैं वो है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़। आप उससे ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन जो बेनिफिट मिलेगा वो आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ के Investment तक ही मिलेगा। और अगर आप फिफ्टी थाउजेंड इन्वेस्ट करते हैं तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ क्वालिफाई होता है आपको टैक्स डिडक्शन के लिए। और फिर जो भी आपका टैक्स स्लैब है, आपका मैं देख रहा हूँ कि टेन परसेंट का टैक्स स्लैब है, तो आपको ढाई हज़ार रुपये टैक्स की बेनिफिट होगा। और आपके पिताजी अगर ट्वेंटी परसेंट में है तो उन्हें ट्वेंटी परसेंट टैक्स बेनिफिट मिलेगा, which is five thousand rupees.
अब कौन सी स्कीम्स में आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, वो, वो बहुत स्पेसिफिकली डिफाइन किया गया है कि क्योंकि एक नए इन्वेस्टर के लिए सरकार चाहती है कि वो एक एस्टैब्लिश्ड कंपनीज में इन्वेस्ट करें, एक पर्टिकुलर सेट ऑफ जो इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। पहली बात है कि आप अगर कोई भी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग की कंपनीज लेते हैं जो महारत्न या नवरत्न या मिनी रत्न क्वालिफाइड you know specified की गई हैं, या तो आप बीएसई के हंड्रेड के बीएसई हंड्रेड इंडेक्स जो है उनकी जो जो कंपनीज हैं, हंड्रेड कंपनीज हैं, उनमें आप निवेश कर सकते हैं। कोई भी नो, कोई भी कंपनी है जिसमें सरकार का जो स्टेक है वो 51% के ऊपर है और लास्ट थ्री इयर्स उनका टर्नओवर 4000 करोड़ के ऊपर होना चाहिए। तो ऐसे अलग अलग स्पेसिफिकेशंस दी गई है। एज ए न्यू इन्वेस्टर मैं आपको सलाह दूंगा कि आप Mutual Fund के थ्रू जाइए, क्योंकि Mutual Fund भी एलिजिबल है इनमें इन्वेस्ट करने के लिए। उन्होंने specifically R G E S S schemes launch की हैं, तो आप उनसे उसके थ्रू अगर करते हैं तो आप, आपको ये टैक्स बेनिफिट मिल जाएगा और वो कौन से शेयर्स खरीदना ये सब की आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं होगी। आपको ये बता दूं कि आप अगर Mutual Fund इक्विटीज़ में इन्वेस्ट किए हुए हैं तो भी जो इंटरप्रिटेशन निकल के आ रहा है कि आपको डीमैट अकाउंट होना ज़रूरी है। अगर आपने इक्विटी Mutual Funds में इन्वेस्ट किया है तो भी आप राजीव गांधी इक्विटी स्कीम का फ़ायदा ले सकते हैं, क्योंकि इसमें डीमैट अकाउंट के तरफ जो है पूरा you know concentration किया गया है। अगर आप Mutual Fund के through Rajiv Gandhi equity scheme में सेव इन्वेस्ट करते हैं, उसमें दो ऑप्शन दिए जा रहे हैं सभी इन्वेस्टर्स को कि पहली बात, आपको अगर डीमैट अकाउंट में चाहिए कि आपको फिजिकल मोड में चाहिए, जो फिजिकल सर्टिफिकेट के मोड में आता है। अगर आपको टैक्स बेनिफिट चाहिए, ये ज़रूरी है कि आप ये चीज़ डीमैट में ही लें। अगर आप फिजिकल मोड में लेते हैं आपको टैक्स बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो आप अपना डीमैट अकाउंट कोई भी डीपी के पास जाइए, डीमैट डीमैट अकाउंट खुलवाइए और एक फॉर्म ए आप डीपी से मांगिए, आपके डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट से आप एक फॉर्म ए मांगिए जो एक एनेक्शर है, उसमें भर के आप डिक्लेयर कर रहे हैं कि ये अकाउंट आप Rajiv Gandhi equity saving schemes के लिए यूज़ करना चाहते हैं, तो वो ईयर मार्क हो जाएगा और फिर आप उसमें निवेश करना शुरू कर सकते हैं। जो मैंने टैक्स बेनिफिट्स आपको ऑलरेडी बता दिया है, मैक्सिमम फिफ्टी थाउजेंड इन्वेस्ट कर सकते हैं और उसका आधा आपको क्वालिफाई होगा टैक्स पर्पसेस के लिए।
चलिए अगला सवाल लेते हैं। हमारे साथ संजीत सिंह जुड़े हैं फोन लाइन पर। सिंह साहब नमस्कार, आप क्या जानना चाहते हैं?
हेलो।
सिंह साहब आपको आवाज़ आ रही है मेरी?
हाँ जी।
जी, आप, आपने SBI magnum tax gain और एसबीआई मैग्नम बैलेंस्ड फंड में निवेश किया हुआ है।
बैलेंस हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
आ, कितना निवेश किया है दोनों फंड्स में आपने
आ, दोनों फंड में अभी तक मेरा थर्टी फोर थाउजेंड का Investment है।
और कब निवेश किया है ये?
ये छः महीने हो गए, लास्ट लास्ट ईयर 2012 में जुलाई से किया है मैंने।
छः महीने हो गए। और आप परेशान क्यों हैं इन, इन फंड्स के परफॉर्मेंस को देखकर?
एक्चुअली मुझे जहाँ तक इंफॉर्मेशन मिला था कि ये फंड्स की परफॉर्मेंस अच्छी है, पर छः सात महीने हो गए और अभी तक अगर मैं इसका परसेंटेज ग्रोथ देखूँ थ्री परसेंट भी नहीं है।
हम्म।
तो आप कितना वक्त लेके चल रहे थे इस निवेश को, इस निवेश के लिए?
एक्चुअली एक्चुअली इसमें मैंने तो दो तीन साल का वक्त लिया था।
तो फिर आप अभी छः महीने या सात महीने या दो हफ्ते जैसा कि आपने ईमेल में लिखा था, इतना दो हफ्ते में परफॉर्मेंस देख के इतना परेशान क्यों हो रहे हैं?
नहीं, मैं ये सोच रहा हूँ अगर ये दो हफ्ते होते होते अगर वो पंद्रह हज़ार बीस हज़ार तक आ जाए। मेरा प्रॉब्लम ये है ना कि एवरी मंथ मेरा मैंने उसको करवाया है, ये मैं मतलब एस I P करवाया है मैंने, तो एवरी मंथ कटते हैं।
हम्म। अच्छा,
तो मैं इसमें ये लिख रहा हूँ कि अगर इसकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है तो मैं फिर किसी और में लगा देता हूँ ना पैसा।
आपको पता है ना कि इसमें से एक फंड जो है वो इक्विटी लिंक्ड Saving स्कीम है, जहां पर तीन साल का लॉक इन होता है, जहां पर आप तीन साल तक पैसे नहीं विड्रॉ कर सकते।
ओके, कौन सा?
जो आपका SBI Magnum tax gain है, ये आपने किसके कहने पे लिया है? खुद से लिया था या किसी ने सलाह दी थी?
नहीं नहीं, खुद से नहीं लिया था मैंने, एस बी I bank में गया था तो उन्होंने बोला था ये फंड अच्छा है।
चलिए, यहाँ पर एक मिस सेलिंग भी दिख रही है मुझे, लेकिन बड़ी बात यह है कि छः महीने से ही निवेश कर रहे हैं और दो हफ्ते से परफॉर्मेंस देख के थोड़ा ज़्यादा परेशान हो गए हैं। एक फंड में तो ये कुछ कर ही नहीं सकते और वैसे भी छः महीने या दो हफ्ते देना किसी फंड के फंड को परफॉर्म करने के लिए, I think ये आ, सही नहीं है। हर्ष।
एब्सोल्युटली संजीत जी, जैसे हमने पहले आपको बताया कि SBI Magnum tax gain जो स्कीम है उसमें तीन साल का लॉक इन है। अगर आप अभी भी परफॉर्मेंस इवेल्युएट कर रहे हैं तो भी आप कुछ नहीं कर सकते कि फंड तीन साल के लॉक इन होता है। इसमें टैक्स बेनिफिट मिल रहा है तो आपको जो मैं समझ रहा हूं ये है कि आपने अगर टैक्स बेनिफिट चाहते हुए अगर आपने सलाह मांगी होगी तो आपको ये स्कीम दी गई होगी, नहीं तो ये एक रेगुलर इक्विटी स्कीम की तरह आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। टैक्स बेनिफिट नहीं लेना है आप मत लीजिए। सिर्फ मेरी सलाह आपको ये रहेगी, आपके जो दोनों दोनों जो फंड को देखते हुए और आपकी जो क्वेरी समझ रहा हूं मैं, सिंपल है कि जब भी आप इक्विटी में इन्वेस्ट करें या आप कोई बैलेंस फंड भी लें, आपको ये ध्यान रखना है कि आप उसे तीन चार महीने के नज़रिए से या छः महीने या सात महीने के नज़रिए से ना देखें। अगर आप इक्विटीज़ में इन्वेस्ट करें तो आपको बहुत लंबा नज़रिया लेके चलना होगा। शॉर्ट टर्म में ऑब्वियसली जो मार्केट का नेचर है वो है वो वॉलेटाइल रहेगा, कभी ऊपर नीचे दोनों तरफ करेगा, तो शॉर्ट टर्म में वॉलेटिलिटी आपको इग्नोर करनी होगी। लॉन्ग टर्म में आपको देखना है कि आपका अगर फंड का ऑब्जेक्टिव सही है, फंड मैनेजमेंट ठीक है, जो उनके जो थीम है वो भी अच्छा है, तो आपको उसमें बने रहना होगा। अभी मैं आपको बता दूं, आपका जो SBI Magnum tax gain scheme है वो स्कीम अच्छी है, आप उसमें कंटिन्यू रखिए। शॉर्ट टर्म के परफॉर्मेंस से आप you know चिंतित ना हो और उसे तीन या चार साल बाद अगर आप इवेल्युएट करें तो बेहतर होगा। दूसरा, आपका जो बैलेंस्ड फंड है वो भी ठीक है, आप उसमें कम से कम एक साल बने रहिए और फिर उसे इवेल्युएट करिए। आगे जाते हुए कोई भी Investment आप करें, ये ध्यान रखिए कि आप उसके फीचर्स अच्छी तरह समझ लें, नहीं तो आपको मिस सेलिंग करना बहुत ज़्यादा ईजी है और आपके बहुत पैसे उसमें शायद नुकसान हो सकता है।
तो संजीत, आप बने रहिए दोनों ही फंड्स में, करीब करीब एक साल का वक्त आपको देना होगा एसबीआई बैलेंस फंड को, और क्योंकि आप टैक्स गेन फंड में एसआईपी के ज़रिए निवेश कर रहे हैं आपने बताया, तो आपकी हर एसआईपी तीन साल के लिए लॉक इन हो रही है, तो आप उससे पैसे निकाल भी नहीं सकते हैं फिलहाल, तो वहाँ पर आपको इंतज़ार करना ही होगा। और जैसा हर्ष ने बताया कि अच्छा फंड है, इंतज़ार करने में कोई बुराई नहीं है यहाँ पर। आ, वक्त है एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद कुछ और सवाल लेते हैं, आप बने रहिए Your Money के साथ। Your Money में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। हमारा फोकस है Mutual Funds पर, सवालों के जवाब दे रहे हैं Harsh Roongta. अगला सवाल लेते हैं, गणेश लोनकर हमारे सवाल ईमेल के जरिए भेजा है। इन्होंने कहा है कि हमेशा हम बात करते हैं कि Mutual Fund में 12% तक के रिटर्न का रिटर्न मिलता है, लेकिन पिछले पाँच से सात साल में किसी भी फंड ने 12% तक का रिटर्न नहीं दिया है, तो ऐसा क्यों है? और वो पाँच साल के लिए निवेश करना चाहते हैं, इन्हें तीन फंड्स के नाम चाहिए। ये सवाल बहुत सारे दर्शक हमसे पूछते हैं कि जब हम बोलते हैं कि आप निवेश कीजिए लंबे वक्त के लिए या फिर जितने वक्त के लिए भी करना है, हम उम्मीद करके चलते हैं कि 10 से 12% का रिटर्न, हम जब बताते भी हैं इनको कि आपको इतना रिटर्न मिल सकता है और इस लिहाज से आपका पैसा इतना हो जाएगा, तो वो जो रिटर्न होता है 12% या 13% या 15% बहुत अच्छा साउंड करता है, लेकिन निवेशकों को चाहिए, दर्शकों को चाहिए कि रिटर्न किस फंड में मिल रहा है, क्योंकि किसी भी फंड में उन्हें पिछले तीन या चार या पाँच साल में उस तरह का रिटर्न देखने को मिला ही नहीं है।
ये एक्चुअली आपने सही बताया कि बहुत ही अच्छा सवाल है। मैं आपको एक स्टेटिस्टिक्स देते हैं ना, हम उसे खाली एनालाइज करेंगे।
जी।
हम मार्केट की जब बात करें इक्विटीज़ की, तो हम कोई भी एक स्पेसिफिक फंड का एग्जाम्पल नहीं लेते हैं, हम एक मार्केट का डेटा एनालाइज करते हैं और उसके बेसिस पे हम इसे इवेल्युएट करेंगे।
हम्म। जी।
अगर हम सेंसेक्स जो जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का जो इंडेक्स है, हम उसे देखें 1999-80 के आसपास वो इंट्रोड्यूस हुआ था और उसका जो 100 पॉइंट्स था, जो आज की तारीख में 19,600 या कितने के आसपास है।
हम्म। हम्म।
लास्ट वन ईयर का रिटर्न अगर हम देखें सेंसेक्स का, तो वो है करीबन 7.3%।
जी।
लास्ट थ्री इयर्स का देख रहे हैं वो है करीबन 7%।
हम्म।
लास्ट फाइव ईयर्स का देखें that is 2%।
हम्म।
Last seven years का देखें तो वो हो गया 10%।
हम्म।
और लास्ट टेन ईयर्स का देख रहे हैं तो वो 18.75।
अच्छा।
तो एक पॉइंट सिर्फ अगर मैं इन्वेस्टर्स को बताऊं कि अगर लास्ट फाइव इयर्स का रिटर्न हम देख रहे हैं वो है two percent. Market has been very very flat in the last two five years.
हम्म।
अगर फिर हम टेन इयर्स का देखें जिसमें ये पांच साल आ चुके हैं, we are considering this five years of flat returns and फिर हम लास्ट और उसके पीछे फाइव इयर्स देख रहे हैं, तो वो रिटर्न है eighteen point seven five percent.
hmm. जी। हम्म।
So market की टेंडेंसी है कि कभी एक पीरियड हो सकता है जिसमें आपको रिटर्न्स बहुत ज़्यादा फ्लैट मिले, लेकिन एक दूसरा दौर आता है जिसमें वो कवर अप कर लेते हैं।
हम्म।
अगर हम ये लॉन्ग टर्म डेटा देखें, इंडेक्स का हम सिंस इंसेप्शन देखें 1979-80 का इंसेप्शन से देखें तो वो है करीबन 17% रिटर्न्स।
हम्म।
आपको कोई भी ब्लॉक जो इक्विटी इन्वेस्टर्स हैं उनको हम बताते हैं कि आपको लॉन्ग टर्म व्यू लेके चलना होगा, आपको जो इन्वेस्टमेंट्स है शॉर्ट टर्म में नहीं देखने होंगे। अगर हम टेन इयर्स का ब्लॉक देख रहे हैं तो आपको करीबन एटीन, सेवनटीन, एटीन परसेंट के रिटर्न्स मिल रहे हैं।
हम्म।
अब इसमें दूसरा सवाल आ जाता है कि अब हम कहाँ इन्वेस्ट करें।
Now this is a very very big question. पहली बात है कि आपके पास करीबन 500 इक्विटी फंड्स अवेलेबल हैं मार्केट में, जिसमें आपसे जिसमें से आपको चूज करना है। उनमें से आप ये देखेंगे कि अधिकतर जो है वो है एक्टिवली मैनेज्ड फंड्स। वो आप एक फंड मैनेजर को पैसे देते हैं, वो डिसाइड करते हैं कि आपको कौन सी स्कीम में डालना है, कौन से शेयर्स में डालेंगे, वो कब एग्जिट करना है, कब एंट्री लेना है। अगेन हम लॉन्ग टर्म डेटा की बात करते हैं। हमने देखा है जो मैच्योर्ड मार्केट्स हैं उनमें less than 50% of the fund managers have been able to beat the market. So अभी आप जब स्कीम चूज करते हैं, आपको ये नहीं मालूम कि आपकी स्कीम मार्केट को आउट परफॉर्म करने वाली है कि नहीं करने वाली है। ये चांस आप लेते हैं और इसे हम ट्रैक करते हैं, परफॉर्मेंस देखते हैं। हमने ये भी देखा है कि कोई भी फंड मैनेजर है या कोई भी फंड हाउस है, कोई भी स्कीम है, उनका एक पीरियड होता है जो बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं और फिर बाद में वो वो नहीं रहता वैसा। ये अगर आप रेगुलरली ट्रैक कर सकते हैं तब तो आप एक एक्टिवली मैनेज फंड में इन्वेस्ट करें। अगर नहीं कर सकते, सिंपल है, आपने देखा है कि इन्फ्लेशन एडजस्टेड रिटर्न आपको इक्विटी से चाहिए। हम जो एस्टिमेट करते हैं वो है कि हमको करीबन 14-15% इक्विटी से मिले, कंपाउंडेड मिले तो बहुत अच्छा है। तो इसीलिए हम सजेस्ट करते हैं कि जो न्यू इन्वेस्टर्स हैं जो ट्रैक नहीं करना चाहते हैं, आप सिंपली एक अनकॉम्प्लिकेटेड Investment करिए, जो है Investment आप सीधा इंडेक्स फंड में ही कर दीजिए। तो आपका जो Investment,
हर्ष, यहाँ पर हम हमेशा कहते हैं अपने दर्शकों को, जब वो एक नया निवेशक भी होता है, कि अपने पोर्टफोलियो में आप डाइवर्सिफाई कीजिए। अगर आपके पास मान लीजिए कि पाँच हज़ार ही है तो आप दो फंड लेके चल सकते हैं। आपने कहा कि हर फंड का एक साइकिल होता है।
राइट,
आ, किसी भी निवेशक के लिए बहुत मुश्किल है उस फंड को लगातार ट्रैक करना।
एब्सोल्युटली।
तो फिर क्या सभी निवेशक सिर्फ इंडेक्स फंड की तरफ जाए? वो क्या उनके पास ऑप्शंस क्या है? अगर मान लीजिए कोई फंड लगातार पिछले चार साल से अच्छा कर रहा है और पाँचवें साल में खराब परफॉर्मेंस हो गया, तो मैं क्योंकि क्योंकि मैं शेयर बाजार को बहुत क्लोजली ट्रैक नहीं कर पाती हूँ, इसलिए मैं Mutual Fund का रास्ता लेकर जा रही हूँ। अगर यहाँ भी वही दिक्कत है तो फिर मेरे पास निवेश का ऑप्शन क्या बचेगा?
देखिए, पहली बात, अगर हम मैच्योर्ड मार्केट्स की बात करें तो वहां पे अगर आप इंडेक्स फंड में पूरा पैसा भी लगा रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म हम्म जी।
आपको इवेंचुअली क्या चाहिए? आपको चाहिए कि हम शेयर्स के जो रिटर्न्स मिले, जो इक्विटीज के रिटर्न्स मुझे मिलने चाहिए, वो मुझे मिलने हैं।
हम्म हम्म
अगर हम सिंस इंसेप्शन देख रहे हैं कि 17% रिटर्न आपको इंडिया में भी मिल रहा है, तो आप क्यों किसी और चीज़ में निवेश करें?
हम्म
तो ये हो गया एक philosophy of investing in equity in index funds.
हम्म
अब दूसरी तरफ मैं बता रहा हूँ, इंडिया एक बहुत मैच्योर्ड मार्केट अभी तक हुआ नहीं है।
नहीं है। हम्म
इसके लिए अभी भी स्कोप है वहां पर जहां हम एक्टिवली मैनेज फंड्स को अपने एक रिकमेंडेशन में इंक्लूड करते हैं।
हम्म हम्म हम्म
हमने इंडेक्स फंड का रिकमेंडेशन अबाउट 25% वेटेज दिया है, बाकी हम 75% दे रहे हैं एक्टिवली मैनेज्ड फंड्स में।
हम्म
अभी आपका जो सवाल था कि अगर रेगुलरली ट्रैक नहीं कर सकते हैं तो क्या करें, तो आप अगर नहीं करना चाहते रेगुलरली ट्रैक, आप आज की तारीख में भी अगर 100% इक्विटी इंडेक्स फंड्स में लगाते हैं तो कोई ज़्यादा नुकसान नहीं है।
ओके। हम्म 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 हम्म
आपको 14-15% आपको ऑन एन एवरेज 10 इयर्स के पीरियड में मिल रहा है।
हम्म
हम 10 इयर्स का डेटा अभी इन लास्ट 10 इयर्स का देख रहे हैं, जिसमें हमने 2008 का रिसेशन भी देखा था, 18.75% रिटर्न आए हैं।
हम्म हम्म
तो अगर कोई रिटेल इन्वेस्टर है जिन्हें आपको बिल्कुल भी ध्यान, आई मीन टेंशन नहीं लेना है मार्केट का, तो आप इंडेक्स फंड में निवेश करिए, कुछ भी आपको ट्रैक करने की जरूरत नहीं है, बस उसमें बने रहिए till the end of the period that you need the money.
हम्म चलिए यहाँ पर वक्त एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम कुछ और सवाल लेंगे और इनफैक्ट हम इस चर्चा को भी जारी रखेंगे। जब ये हर्ष कहते हैं कि आपको रेगुलरली ट्रैक करना होगा अपने पोर्टफोलियो को या फंड को, तो इसका मतलब क्या है, इसे हम जानेंगे छोटे से ब्रेक के बाद। Your money में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। फोकस है Mutual Funds पर, सवालों के जवाब दे रहे हैं Harsh Roongta. हर्ष, आपने कहा था ब्रेक के पहले कि अगर आप रेगुलरली ट्रैक नहीं कर सकते हैं तो क्या ट्रैक करना है मुझे? क्या मैं फंड का, फंड में कौन-कौन से शेयर्स जोड़े गए हैं, कौन-कौन से निकाले गए हैं, फंड मैनेजर कौन है, क्या चेंज हुआ है, वो सब ट्रैक करना है? तो करना क्या है मुझे फंड के साथ?
देखिए, जैसे हमने पैसिवली मैनेज फंड्स की बात की, अगर इंडेक्स फंड्स हैं तो आपको कुछ भी नहीं करना।
हम्म।
अगर एक्टिवली मैनेज फंड्स की बात कर रहे हैं तो आपने कौन से ले रखे हैं? पहली बात, आपने लार्ज कैप फंड ले रखा है, मिड कैप फंड ले रखा है, आपने ये कोई सेक्टर फंड ले रखा है अगर, तो अगर उस सेक्टर में कोई चेंजेस आ रहे हैं तो आपको उसको ध्यान रख के उसको उस उस हिसाब से आपको रिडीम भी करना होगा या इन्वेस्ट करना होगा।
हम्म। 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 ओके। अगर लार्ज कैप ले रखा है तो
तो लार्ज कैप में आपको ये ज़रूर देखना होगा कि फंड के जो कितना चर्निंग हो रहा है पोर्टफोलियो में, whether mutual funds are giving the data, आपको डेटा मिल जाता है, आपके जो Mutual Fund की फैक्ट शीट्स आती हैं उनकी वेबसाइट्स पे रहती हैं, आप ये सब डेटा आपको मिल जाता है।
ये कहाँ चेक कर सकते हैं? ओके।
आपको ये देखना है कि फंड मैनेजर अगर चेंज हो रहा है तो प्रॉबेबली उसमें आपको उसका परफॉर्मेंस के चेंज
क्या Mutual Fund हाउस अपने निवेशकों को इन्फॉर्म करते हैं अगर कोई फंड मैनेजर चेंज होता है या फिर कुछ बड़ा फैसला लेते हैं फंड से जुड़ा हुआ तो?
नहीं, अगर ऑब्जेक्टिव चेंज हो रहा है फंड का तब निवेशक को बताना ज़रूरी है।
हाँ। ओके।
फंड मैनेजर या कोई अगर आ, कोई अदर कोई एम्प्लॉय अगर ऐसे चेंज हो रहा है तो वो बताने की ज़रूरत है नहीं। ये आप अगर ट्रैक कर रहे हैं, आपने अगर कोई फंड मैनेजर के बेसिस पे आपने इन्वेस्ट किया है, फॉर एग्जाम्पल अगर कोई फंड मैनेजर ने एक फंड हाउस छोड़ के दूसरे फंड हाउस में जाते हैं, तो कई बार हमने ये देखा है कि इन्वेस्टर्स वो फंड मैनेजर को फॉलो करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अगर वैसी सिचुएशन है तब आप शायद फंड मैनेजर को ट्रैक करेंगे, अदरवाइज तो कंपनी के जो प्रोसेसेस होते हैं, fund manager plays a small but an important part.
अच्छा। हम्म।
तो अगर वो चेंज होता भी है, अगर आप फंड में बने भी रहते हैं तो शायद इतना फर्क ना पड़े।
हम्म। हम्म।
सिर्फ कहने का मतलब आपने जो पूछा कि अगर ट्रैक करना है तो क्या ट्रैक करें, आप ये देखिए कि आपने जो आपके जो फंड के ऑब्जेक्टिव्स हैं वो करंट मार्केट थीम से चल रहे हैं।
हम्म। हम्म।
अगर आपको जो परफॉर्मेंस है उसके कंपैरिजन के जो दूसरी स्कीम्स हैं, क्या ऐसा है कि वो स्कीम्स आपको लॉन्ग टर्म में ज़्यादा बेटर रिटर्न रिटर्न्स दे रही हैं?
हम्म।
उनके जो पोर्टफोलियो है, आप पोर्टफोलियो के अंदर भी जाके देख सकते हैं, जो फंड की स्कीम्स हैं उनके पोर्टफोलियो में एग्जैक्टली कौन सी कंपनीज है और कितना वेटेज है उन कंपनीज का।
हम्म। हम्म। ओके।
तो आप वो सब डेटा अगर चाहें तो ट्रैक कर सकते हैं।
हम्म।
लेकिन बाय एंड लार्ज अगर आपने कोई अच्छी स्कीम में इन्वेस्ट किया है जिसका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा रहा है और जिनका फंड के ऑब्जेक्टिव्स जो है, Investment ऑब्जेक्टिव्स हैं, वो अगर अच्छे हैं तो आप कंटिन्यू रखिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम जैसे H D F C top two hundred last year एक बहुत ही you know popular scheme थी, ये साल it's not on the top of the charts.
जी। हम्म।
तो कई लोगों को वो होता है कि लास्ट ईयर तो हमने वो रिकमेंड करने के बेसिस पे आपने इन्वेस्ट किया था, अब ये साल नहीं है।
किया था। हम्म।
तो ऐसी सिचुएशन में ये फंड एक अच्छा फंड अदरवाइज है।
हम्म।
ज़रूरी नहीं है आपने जिसमें इन्वेस्ट किया वो सबसे बेस्ट रिटर्न दे, वो आपको अच्छा रिटर्न दे उतना काफ़ी है।
जी जी। ऑल राइट, तो अगर आप एक्टिवली अगर अपने फंड को ट्रैक कर सकते हैं, इन माइन्यूट डिटेल्स को ट्रैक कर सकते हैं, तो आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं अपने पोर्टफोलियो में। हर्ष, ये कहना सही होगा?
नहीं, नॉट रियली। आप एक एडवाइजर की भी, अगर आप एडवाइजर को इन्वॉल्व कर रहे हैं और वो आपके बिहाफ पे काम कर रहे हैं तो आपको शायद वो नहीं करना होगा।
हम्म। अच्छा।
लेकिन हम बोल रहे हैं कि बहुत सारे लोग हैं जो खुद इन्वेस्ट करते हैं, तो उनके लिए ज़रूरी है कि आप वो पैसिवली मैनेज फंड्स में करिए तो आपके लिए बेहतर है।
हम्म हम्म। अच्छा, चलिए फिलहाल अब Your Money में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया हर्ष आज सवालों के जवाब देने के लिए, और आप सभी बने रहिए CNBC Awaaz के साथ। नमस्कार।